9.7 मिश्च धातू, एलोईस किसी धातू के गुण धर्मों को बहतर बनाने के लिए मिश्च धातू बनाना एक प्रचलित विधी है ऐसा समांगी मिश्ण जिसका मुख्य अव्यव एक धातू हो मिश्च धातू कहलाता है इसे ठोस विलियन भी कहते हैं मानोद्वारा प्रागैतिहासिक काल से अनेक मिश्च धातू का निर्मान एवम उप्योग किया जा रहा है मिश्च धातू बनानी का मुख्य कारण धातू की गुणवत्ता बढ़ाना, उसे कठोर बनाना, तथा धातू के गलनांग को कम करना है मिश्ट धातू आसानी से ढाली जा सकती है तथा इसका विभिन शेत्रों में उप्योग किया जाता है मिश्ट धातू बनाने के लिए एक धातू को पिघला कर उसमें अन्य धातू या और धातू तत्व का निश्चित अनुपात मिलाया जाता है बाद में इसे ठंडा कर मिश्रधातू प्राप्त की जाती है। इसे बनाते समय धातू या अन्य तत्वों का चैन उनके विशेश गुणों के आधार पर किया जाता है। ताकि मिश्रधातू में हम वांचित गुण प्राप्त कर सकें। लोहा सरवाधिक उप्योगी धातू है लेकिन इसका शुद्ध अवस्था में उप्योग नहीं किया जा सकता क्योंकि यह अपेक्षा कृत नर्म होता है। जब इसमें थोड़ा कार्बन मिला दिया जाता है तब यह कठोर हो जाता है। स्टेनलस स्टील लोहे की एक मिश्ड धातू है जिसमें कार्बन के अतिरिक्त निकेल और क्रोमियम मिलाया जाता है। क्रोमियम लोहे को जंग लगने से बचाता है जिससे लोहे की उप्योगिता बढ़ जाती है। क्रोमियम लोहे की एक मिलाया जाता है। क्रिया कलाप साथ अपने घर और विद्याले में उप्योग की जाने वाली धातू की सभी वस्तों की सूची बनाईए। इनमें से कौन-कौन सी वस्तूएं शुद्ध धातू से बनी हैं तथा कौन सी मिश्ट धातू से उसे नोट कीजिए। इनहें धातू या मिश्ट धातू से बनाए जाने के कारणों पर विचार कीजिए। 36 गढ़ लोह अयस्क का प्रमुक्षोत है। यहां कई इस्पात सैंयंत्र भी हैं। 36 गढ़ में लोह कारे का एक प्राचीन इतिहास है और अलग-अलग शेत्रों में लोहे की कारिगरी की तरह-तरह की परमपराएं भी हैं। हमारे पूर्वजों ने न सिर्फ लोहे के अयस्कों से निसकर्शन की विधिया ढूंडी बलकि लोहे को अन्य धातुओं के साथ मिलाकर अनेक मिश्र धातुओं भी तैयार की हैं। मुख्य शब्द की वर्ड्स हमने सीखा पहला धातूं में धात्विक चमक, तन्यता, आगहात वर्ड्यता तथा ध्वनिकता होती हैं। तथा ये उश्मा और विध्दुत की सूचालक होती हैं। दूसरा धातूं को उनकी सक्रियता के घटे क्रम में विवस्थित करने पर सक्रियता श्रेणी प्राप्त होती है। तीसरा अधिक क्रियाशील धातूं कम क्रियाशील धातूं को उनके लवन के विलियन से विस्थापित कर देती हैं। चोथा, धातुएं ओक्सीजन से क्रिया कर ओक्साइड बनाती हैं, जिनकी प्रकृती शारी अथवा उभहे धर्मी हो सकती है। पाचवा, धातुएं जल से क्रिया कर हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। छटवा धातू को उनके आयस्कों से प्रिथक करने की विधी धातू कर्म कहलाती है धातू कर्म के 3 चरण है पहला आयस्क का सांधरन दूसरा धातु का निसकर्षण तीसरा धातु का शुद्धी करण नौमा धातु के अयस्क की प्रकृती के आधार पर उसके सांद्रण की विधी का चैन किया जाता है दस्वा सांद्रण मुख्यत गुरुत्व प्रिथक करण विधी जाग उत्पलावन विधी तथा चुम्बकी प्रिथक करण विधी से किया जाता है 21. सांद्रित अयस्क को वायू या ओक्सीजन की उपस्थिती में उसके गलनांग से कम ताप तक गर्म करना भरजन रोस्टिंग कहलाता है सांद्रित आयस्क को वायू या ओक्सीजन की अनुपस्थिती में उसके गलनांग से कम ताप तक गर्म करना निस्तापन केलसीनेशन कहलाता है 12. धातू के ओक्साइड का धातू में अपचैन मुख्यता कोईला अत्वा कोक से करते हैं 13. आयस्क में उपस्थित अशुद्धियों को पिगले रूप में हटाने के लिए मिलाए गए पदार्थ को गालक फ्लक्स कहते हैं गालक अशुद्धियों के साथ क्रिया कर धातू मल स्लैग बनाते हैं 14. क्रियाशील धातू में ऑक्सीजन तथा नमी से क्रिया करती हैं यह क्रिया संक्षारण कहलाती है 15. धातूं को अन्य धातूं अथवा और धातूं के साथ मिश्रित कर मिश्र धातू बनाई जाती है